अगर आप gajar ka halwa, gajar ki barfi खाकर बोर हो चुके हैं तो मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ गाजर की बिल्कुल नई मिठाई की recipe. गाजर की ये बहुत ही ज़्यादा रसीली, रस से भरी हुई मिठाई आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और हम इस मज़ेदार मिठाई में बहुत ही टेस्टी सी फिलिंग भी करने वाले हैं। गाजर की इस रसीली मिठाई को आप gajar ka rasgulla या फिर रस भरी भी कह सकते हैं फ्रेंड्स। इससे पहले मैंने आप लोगों के साथ बिल्कुल नए तरीके से gajar ka halwa और gajar ki rasmalai की recipe भी शेयर की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे भी ज़रूर देखिएगा। Recipe पहली बार में ही परफेक्ट बने तो इसलिए बहुत सारे टिप्स आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखिए, स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा। वैसे तो आप इस मिठाई को कभी भी बनाकर खा सकते हैं, लेकिन इस टाइम गाजर का सीज़न है और लाल लाल गाजर मार्केट में मिल रही है, तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फेस्टिवल्स आने वाले हैं तो आप फेस्टिवल्स पे गाजर की इस रसीली मिठाई को ज़रूर बनाकर देखिए। हेलो एवरीवन, मैं हूं मंजीत, Cook With Manjit में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की ये मज़ेदार recipe को बनाना शुरू करते हैं। गाजर की बिल्कुल नई और रसीली मिठाई बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीन गाजर ली है। गाजर को अच्छे से धोने के बाद हमने इसे छील लिया है और गाजर के ऊपर जो डंठल होता है ना, उसे हमने काट कर हटा दिया है। अब हम गाजर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। कई बार क्या होता है दोस्तों कि गाजर जो होती है ना, वो अंदर से पकी हुई होती है, थोड़ा सा जो उसका पार्ट होता है ना अंदर का, वो थोड़ा हार्ड होता है। तो आप क्या कर सकते हैं, उस हार्ड पार्ट को आप काट कर निकाल दीजिए, क्योंकि हमें यहाँ पर एकदम सॉफ्ट सी गाजर चाहिए। मैंने जो गाजर ली है वो अंदर से काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है और लाल है। तीनों गाजर को हमने छोटे टुकड़ों में इस तरह से काट लिया है। इसके बाद हमने यहाँ पर एक मिक्सी का जार लिया है। अब इस कटी हुई गाजर को हम मिक्सी के जार में डाल देंगे, क्योंकि अब हम इसे पीसने वाले हैं। अच्छा, आपको इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, बस ढक्कन लगाकर गाजर को बढ़िया सा पीस लेंगे और इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो हमने इसे पीस लिया है और इसका बहुत ही बढ़िया सा पेस्ट तैयार हो गया है। इसके अंदर कोई भी मोटा टुकड़ा नहीं है। अच्छा, अगर आपको लगे कि ये पीसते वक्त अच्छे से नहीं पिस रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें एक दो चम्मच पानी डाल सकते हैं। इससे ज़्यादा पानी आपको इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। हमने यहाँ पर गैस के ऊपर एक पैन को रख लिया है और अब हम इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। घी जैसे ही मेल्ट हो जाता है, हमने ये जो गाजर का पेस्ट बनाया है, ये गाजर का पेस्ट आप यहाँ पर पैन में डाल दीजिए। गाजर के इस पेस्ट को अगर हम कप से नापते हैं तो दोस्तों ये लगभग एक कप है। गैस के फ्लेम को मीडियम कर लीजिए और अब हम लगातार चलाते हुए गाजर के इस पेस्ट को थोड़ा सा भूनेंगे। गाजर के अंदर जितना भी मॉइस्चर है ना दोस्तों, वो हमें यहाँ पर ख़त्म करना है। तो लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से भून लीजिए। इसको भूनने से एक फ़ायदा ये भी होगा कि गाजर का कच्चापन निकल जाएगा और आप थोड़ी देर में ही देखेंगे कि गाजर का कलर भी यहाँ पर चेंज हो चुका है और इसका मॉइस्चर काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुका है। तो बस इसी टाइम पे हम इसमें एक कप दूध डाल देंगे। मेजरमेंट के लिए आप कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिए, बस उसी से नाप कर आपको सारी चीज़ें लेनी है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों जो हमने दूध यहाँ पर लिया है ये पहले से उबला हुआ दूध है, आपको यहाँ पर कच्चा दूध नहीं लेना है। हो सकता है कच्चा दूध अगर आप इसमें डालें और दूध फट जाए, तो इसलिए उबला हुआ दूध लीजिए। लगातार चलाते हुए अब हम इसमें एक उबाल आने का वेट करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें एक अच्छा सा उबाल आ गया है। तो बस अब हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। बस इसी टाइम पे हम इसमें आधा कप सूजी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। इस recipe में आपको बारीक वाली सूजी ही लेनी है दोस्तों। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप उसे एक बार मिक्सी में चला लीजिएगा तो वो थोड़ा सा बारीक हो जाएगी। अब बढ़िया साइज से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम आपको बिल्कुल लो ही रखना है। और थोड़ी देर में आप देखेंगे दोस्तों कि सूजी जो है ना वो सारे दूध को सोक कर लेती है और ये बहुत अच्छे से फूल जाती है। तो बस आपको इसे इसी तरह से मिक्स करते रहना है ताकि इसके अंदर ना गुठलियां बिल्कुल भी ना बने। सूजी गाजर के इस मिक्सचर ने पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है और ये बिल्कुल डो फॉर्म में आ चुका है। तो बस इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। गैस के फ्लेम को बंद कर दीजिए और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। तो मैं इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। प्लेट में डालने के बाद इसे थोड़ा सा इस तरह से फैला दीजिए ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। जब तक सूजी गाजर का ये डो ठंडा हो रहा है तब तक हम चाशनी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए गैस पर मैंने एक कढ़ाई को रख लिया है। इसमें हम एक कप चीनी डाल देंगे। इसी कप से नापकर हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे। गैस के फ्लेम को ऑन कर लीजिए और चीनी को घुलने तक पका लेंगे। चीनी पानी में बढ़िया सा यहाँ पर घुल चुकी है। तो अब हम फ्लेवर के लिए इसमें दो हरी इलायची को तोड़कर डाल देंगे। आप चाहें तो इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो दोस्तों यहाँ पर थोड़े से केसर के धागे भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और चाशनी को दो मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए। हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, हमें यहाँ पर हल्की सी चिपचिपी चाशनी बनाकर तैयार करना है, जिस तरह से हम गुलाब जामुन वगैरह के लिए बनाते हैं। तो यहाँ पर चाशनी को पकते हुए दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसे चेक कर लेंगे। तो थोड़ी सी चाशनी को उंगली और अंगूठे में इस तरह से चिपका कर देखेंगे। आप देख सकते हैं कि चाशनी में कोई तार नहीं बन रहा है, हल्की सी चिपचिपी चाशनी तैयार हो गई है। तो बस गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम साइड में रख देते हैं। अब जल्दी से मिठाई के लिए एक टेस्टी सी फिलिंग बनाएंगे। तो उसके लिए हमने एक बाउल ले लिया है। इसमें हम चार चम्मच नारियल का बुरादा ऐड करेंगे, जिसे आप कोकोनट पाउडर या फिर डेसिकेटेड कोकोनट भी कहते हैं दोस्तों। ये बहुत आसानी से आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर से मिल जाएगा। अगर ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। तो चलिए इसके बाद हम इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। आप किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं। दस दस रुपए के छोटे पैकेट भी मार्केट में मिल्क पाउडर के आसानी से मिल जाते हैं, आप चाहें तो वो ले सकते हैं। मिल्क पाउडर डालने से मिठाई में मावे वाला टेस्ट आएगा। अच्छा, अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है, थोड़ा सा मावा पड़ा है तो आप मावा भी ले सकते हैं। अब इसमें दो तीन चम्मच दूध डाल देंगे। ये जो दूध मैंने लिया है ना दोस्तों, ये पहले से उबला हुआ है और ठंडा दूध है।
बस अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। इसमें एकदम से ज़्यादा दूध मत डालिएगा, दूध को थोड़ा-थोड़ा करके ऐड कीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। चम्मच को हटा देते हैं। अब हम इसे हाथों से मिक्स करेंगे ताकि हमें थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि ये अच्छे से बाइंड हो रहा है। अगर आपको लगे कि ये जो मिश्रण है ना वो थोड़ा सा ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड कर सकते हैं। लेकिन आप देख सकते हैं ये अच्छे से बाइंड हो रहा है। तो अब हम हाथों को धो लेंगे और इसके छोटे-छोटे से बॉल्स बनाकर तैयार करेंगे। इस स्टफिंग को जब हम मिठाई में भरेंगे ना दोस्तों, तो वो मिठाई खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो बस आठ से दस इस तरह से छोटे-छोटे से बॉल्स हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैं इन्हें इस तरह से प्लेट में रख रही हूँ। तो सारे बॉल्स जैसे ही बन जाते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर हमने इसके पूरे दस बॉल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम सूजी गाजर के इस डो को देख लेते हैं। ये हल्का सा ठंडा हो गया है, पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है, अभी भी ये हल्का सा गर्म ही है। तो बस इसी टाइम पे हम इसे मसलते हुए एकदम चिकना कर लेंगे ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी क्रैक्स ना रहें और सूजी का ये डो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। आप चाहें तो हाथों को थोड़ा सा तेल या घी लगा सकते हैं अगर आपको लगे कि ये हाथों के साथ चिपक रहा है। सूजी गाजर के इस डो को हमने मसलते हुए एकदम चिकना कर लिया है और ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। हाथों को अच्छे से धो लीजिए। तो चलिए अब हम मिठाई को शेप देंगे। तो थोड़ा-थोड़ा ये पोर्शन इस तरह से हाथों में लेकर हम इसकी एक बॉल बनाकर तैयार करेंगे। बस इसे गोल-गोल कर लीजिए, जिस तरह से हम चपाती के लिए लोई बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। और बस इस तरह से इसे हाथों से बढ़ाते हुए थोड़ा सा इसे बड़ा कर लेंगे। बस जिस तरह से आप स्टफिंग वाले पराठे के लिए लोई को बढ़ाकर थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, वैसे ही हमने इसे कर लिया है। और बस अब हम इसके अंदर ये कोकोनट वाली फिलिंग रखेंगे और इसे अच्छे से बंद कर लेंगे। इसे अच्छे से बंद करने के बाद फिर से इसे रोल कर लीजिए ताकि इसके ऊपर बिल्कुल भी क्रैक्स ना रहें। तो ये देखिए हमने एकदम स्मूथ सी लोई बनाकर तैयार कर ली है। हल्के हाथों से इसे प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर मिठाई का एक पीस तैयार हो गया है। तो बस मैं आपको यहाँ पर एक दूसरा पीस भी बनाकर दिखा देती हूँ। सूजी का थोड़ा सा डो लेकर हमने लोई बना ली है और बस इस तरह से हाथों से इसे थोड़ा सा बढ़ा लीजिए और इसके अंदर कोकोनट की स्टफिंग रखेंगे और अच्छे से इसे बंद कर लेंगे और फिर से इसे रोल कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स ना रहें। हल्के हाथों से इसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और ये देखिए बढ़िया सी शेप मिठाई में आ चुकी है। तो बस इसी तरह से हमने सारे पीस तैयार कर लिए हैं। सूजी गाजर के इस डो में से लगभग मिठाई के दस पीस बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए तेल को हमने मीडियम फ्लेम पे गर्म कर लिया है। तेल दोस्तों हमें यहाँ पर ठंडा बिल्कुल भी नहीं चाहिए, मीडियम फ्लेम पे आपको तेल को गर्म करना है और एक एक करके हम इन्हें तेल में तलने के लिए डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। सूजी की इस मिठाई को आपको लो फ्लेम पे बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये काफ़ी ज़्यादा ऑयली बन जाएगी, इसलिए आप इसे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई कीजिए। जैसे ही थोड़ा सा फ्राई हो जाती है तब हमने इन्हें इस तरह से पलट दिया है और दूसरी तरफ से भी बढ़िया सा फ्राई कर लेंगे। जब आपको लगे कि अच्छे से फ्राई हो चुकी है तो बस अब हम इसे तेल में से बाहर निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं ना कितना अच्छे से ये फ्राई हुई है, बिल्कुल भी तेल में जाकर एक भी पीस ना तो फटा है और ना ही खुला है। अभी मैंने इनका एक बैच ही फ्राई किया है, बाकी के बचे हुए पीसेस को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब हम इन्हें चाशनी में डालेंगे। तो यहाँ पर चाशनी जो है वो हल्की गर्म है, तो बस इसी टाइम पे हम इन सारे पीसेस को चाशनी में डाल देंगे। अगर आपको लगे कि चाशनी थोड़ा ठंडी हो गई है तो आप चाशनी को थोड़ा दोबारा गर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर चाशनी हल्की गर्म है, तो बस सारे पीसेस को हम चाशनी में डालने के बाद इनके ऊपर भी थोड़ी थोड़ी चाशनी इस तरह से डाल देंगे। अभी ये चाशनी के ऊपर ही तैर रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे ये चाशनी को सोक करेंगे ना दोस्तों, ये चाशनी में नीचे जाकर बैठ जाते हैं। तो अब हम इन्हें ढक्कन से कवर कर देंगे और जो पीसेस बच गए थे उन्हें भी मैंने फ्राई कर लिया है और इन्हें चाशनी में डाल दिया है। अब हम इन्हें ढक कर एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि चाशनी इनके अंदर तक अच्छे से चले जाए। एक घंटे के बाद मैं आपको यहाँ पर मिठाई दिखा रही हूँ। इसने चाशनी को अच्छे से सोक कर लिया है। मिठाई एकदम रसीली हो चुकी है दोस्तों और इनके अंदर तक चाशनी जा चुकी है। एक पीस को हम चम्मच से यहाँ पर काट कर भी देखेंगे कि इसके अंदर जो हमने फिलिंग की है ना दोस्तों, वो बहुत ही मज़ेदार है और देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। और जब आप इस मिठाई को खाएंगे तो बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। कोकोनट की ये फिलिंग इस मिठाई के टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ा देती है। गाजर की ये मिठाई की recipe बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आपको आज की recipe पसंद आती है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई recipe के साथ। Thanks for watching.